बिश्वका प्रतेक जीव बिना किसी के सिखाए पढ़ाए ही नैचुरल एक मात्र आनन्द ही चाहता है क्यों? इसलिए कि आनन्दो ब्रह्मेत बेजानात बेद कहता है कि भगवान का दूसरा नाम है आनन्द और प्रतेक जीव भगवान का अंश है ममै वान्शो जीवलो के जीवभूत तना तना इसलिए प्रतेक जीव आनन्द का अंश हुआ और आनन्द का अंश होने के कारण केवल आनन्द ही चाहता है कोई भी मतावलंबी हो ब्रिक्ष से लेकर ब्रह्मा तक सब केवल आनन्द चाहते हैं और सब आनन्द के दास हैं सेवक हैं जीवेर सोरूप होई कृष्णेर नित्य दास गवरांग महाप्रभू ने कहा कि प्रतेक जीव सिरिक्रिष्ण का दास है क्योंकि आनन्द का दास है आनन्द के लिए प्रतिक छण हम लोग प्लानिंग प्रैक्टिस करते रहते हैं जितना संसार हमी कठा करते हैं केवल अपने आनन्द के लिए मा से, बाप से, भाई से, त्री से, पती से अनेक सामानों से अपना आनन्द चाहते हैं अपना आत्मा का आनन्द केवल अपना आनन्द सुर नर मुनि सब की यहरीती कोई हो तो आनन्द रूपी भगवान का अंश है जीव इसलिए आनन्द का दास है इसलिए सेवा करता है प्रते ब्यक्ति अपनी अपनी सेवा वो सेवा दो प्रकार की होती है एक फिजिकल एक स्प्रिचुल अर्थात एक शरीर संबंधी एक आत्मा संबंधी बस जो शरीर संबंधी ही सेवा करता है वो बुद्धु है और जो आत्मा संबंधी सेवा करता है वो बुद्धिमान है कितना सा अंतर है सेवा सब कर रहे हैं करना पड़ेगा और कुछ कर ही नहीं सकते क्योंकि हमको आनन्द चाहिए आनन्द के लिए हम प्रेयत्न करेंगे अब बुद्धी ने जैसा कहा यहां आनन्द है वहाँ भाग पड़े फिर बुद्धी ने कहा यहां नहीं है यहां है वहाँ भाग पड़े बस आनन्द के लिए हम भागते फिर रहे हैं आत्मा का आनन्द भगवान से ही मिलेगा शरीर का आनन्द संसार से ही मिलेगा दोनों अलग-अलग सब्यक्ट हैं आत्मा भगवान का अंश है इसलिए आत्मा का आनन्द परमात्मा से मिलेगा और शरीर माया का बना है और संसार माया का बना है इसलिए शरीर का सब्यक्ट संसार है यह जो पांच ज्यानेंद्रियां है इनका जो सब्यक्ट है सब्दस पर्ष रूप रस गंद हम यही तो चाहिते हैं संसारते लेकिन हम यह भूल जाते हैं कि हम शरीर नहीं है आत्मा है हम बोलते भी तो है हमारा शरीर कमजोर हो गया हमारा शरीर बूढ़ा हो गया हमारा मन खराब हो रहा है हमारी बुद्धी बिगड़ गई यह सब हमारे है जो हमारा है वो हम नहीं हो सकता यह तो हम का है न हमारा है यह हम कौन है जो हमारा नहो वो हम है वो हम है आत्मा जीव जो शरीर छोड़ने के बाद जब चला जाता है तो हम इस शरीर को मिट्टी कह देते हैं और बड़े बड़े प्यार का दावा करने वाले मा, बाप, बीबी, पती घर से बाहर निकाल देते हैं ए मर गया, बाहर, बाहर घर के बाहर ले जाओ, तुरंट अब उसकी इन्पॉर्टेंस जीरो हो गई तो वो जो निकल गया, वो आत्मा है जीव है, उसका जो लक्ष है वो भगवान की सेवा तो आध्यात्मिक सेवा, नमबर एक संसार की सेवा, नमबर दो संसार की सेवा से संसार मिलेगा भगवान की सेवा से भगवान मिलेंगे बार अलग अलग सब्जेक्ट है दोनों तिसरी कोई चीज नहीं एक जीव, एक संसार, एक भगवान तीन तत्व है अनाध्यनन तो जीव के लिए दो तत्व बचे एक भगवान, एक माया माने संसार तो संसार ब्रह्म लोग तक है स्वर्ग लोग आप लोग नाम सुनते हैं न वहाँ भी माया है वहाँ भी आत्मा का आनंद नहीं है आत्मा का आनंद केवल स्री कृष्ण के पास है भगवान के पास है तो इस प्रकार सेवा भी दो प्रकार की हो गई एक संसार की सेवा एक भगवान संबंधी सेवा और सेवा करना पड़ेगा सब को कोई अपने शरीर संबंधी नातेदारों की सेवा करे मा की, बाप की, भाई की, बीबी की, बाल बच्चों की और कोई भगवान संबंधी सेवा करे करना पड़ेगा तो इसमें एक बार ब्रह्मा के पास उनकी तीनों संतान गई देव, मानव, दानव और ब्रह्मा से कहा कि पितामा जी उपदेश दीजिये कुछ तीनों बैठे थे तो ब्रह्मा ने तीनों की ओर देखा और कहा दा, दा, दा और चले गए, हो गया लेक्चर दा, दा, दा अब देवता लोग मीटिन करने लेगे भी ये पितामा जी ने दा कहा क्या मतलब इसका और मनुष्यों ने भी बिचार बिमर्ष किया दानों ने भी बिचार बिमर्ष किया ये दामा ने क्या पितामा जी से पूछे तो उन्होंने कहा दाम्यत दत दयाद्वम देवताओं से कहा कि तुम लोग इंद्रियों पर दमन करो स्वर्ग में बहुत सुख होता है न तो साथ देवताओं बिशय हो गए भगवान को भूल गए और मनुष्यों से कहा देखो तुम नंगे आये थे इस संसार में और शरीर भी धरा लिया जाएगा यहीं पर निराकार जाओगे तो यहां तुम को जो कुछ मिले वो भगवान का मानो अपना न मानो दान करो दान करो दत और दानों से कहा कि तुम लोग अपने स्वार्थ के लिए हिंसा करते हो मर्डर करते हो दाया करो दाया करो नहीं 84 लाख में घूमोगे तो हम लोगों के लिए पितामा ने उपदेश दिया कि दान करो तुरसी दास ने भी लिख दिया प्रकट चारी पदधर्म के कालिमह एक प्रधान येन के नभी धि ध्यान दीनेव धान करई कल्यान दान से कल्यान होगा जिसके पास धन है वो दान करो और धन सब के पास है कोई बिल गेट्स है कोई खाली करोड़ पती है कोई लगपती है कोई हजार पती है किछी के पास दस बीश पैसा है भिखारी है है सब के पास सब कपड़ा पहनते हैं, सब रोटी खाते हैं तो कुछनों कुछतों सब के पास है उसी में से अंश कादान करो गरीब का एक पैसा अमीर के एक अरब के बराबर है भगवान के यहां संख्या नहीं देखी जाती यह देखा जाता है कि तुम्हारे पास कितना है टोटल दस करोड़, दान कितना किया, सव रुपया अच्छा, इसने मकार हो, बाकी का क्या हुआ वो नाती पोता के लिए छोड़के हो मर गए वो आवर आवारा हो जाएंगे जिनको छोड़के तुम मर गए हो क्योंकि उनको पका पकाया मिलेगा, तो हो क्यों मनुष्य से बने रहेंगे तो दत बार-बार उपदेश करते हैं बेदव्यास से पूछा एक ने कि कोई दरिद्री क्यों होता है और कोई बड़ा अमीर क्यों हो जाता है एक मामूली पढ़ा लिखा हाई स्कूल भी नहीं है और अरप्पती है उसके यहां नौकर चाकर है बड़े बड़े क्वालिफाइड लोग हाँ ऐसा क्यों होता है तो ब्रह्मा ने कहा कि अदत्त दाना चभवे दरिद्री दरिद्रभावा चकरो तिपापम जो मानो देह पाकर और प्रारब धबश धन पा लेता है अधिक अपनी आवस्यक्ता से अधिक भगवान ने बड़ी चालाकी की है सबका पेट बराबर मनाया है बलकि भीखारी ज़्यादा खाता है पैसे वालों से पैसे वाला दो रोटी खाएगा भीखारी दस रोटी खा लेता है तो अब जब अधिक हम खा नहीं सकते तो पैसे का क्या करेंगे उतको एकठा करेंगे दानम भोगो नाशा तिस्त्रो गतयो भवन्ति बित्तस्य पहली गती दान दूसरी गती भोग तीसरी गती एकठा करके छोड़ जाओ यह तीन गती है दनकी तो जो न ददात न भूंगते तो तीसरी गती फिर उसकी होगी 84 लाख योनियों में घूमना तो ब्रह्मा ने कहा कि जो दान नहीं करेगा अपने शरीर की आवस्ट्रक्ता की पूर्ति तक का मनुष्य भगवान के कानून के अनुसार अधिकारी है उसके आगे उसके पास जो है उसको दान करना चाहिए बस यह कानून है अधिकम जो भी मननेत सस्तेनों दंडमरहती अगर कोई नहीं करता दान तो दरिद्र होगा आगले जन्म में फिर पेट के लिए पाप करेगा चोरी करेगा दकैती करेगा और फिर पाप करने से नरक जाएगा तो यह तमाम प्रकार का बैशम में जो संसार में दिखाई पर रहा है इसलिए है तो हमने अपनी ड्यूटी का पालन नहीं किया एक ने खूपदान किया अगले जन्म में करोड़ पती हो गया बिना परिश्रम के अरे आज कल तो लाचली भी खुल जाती है एक एक करोड़ की उसने कौन सा परिश्रम किया कमाने में और कमाने में भी एक आदमी दिन भर लगा है रात भर लगा है घाटा हो गया दिवालिया हो गया और एक बैक्ती मतर गस्ती करता रहता है और ब्यापार भी करता है तो करोड़ती वजाता है कि पूर्ब जन्म की कमाई मिलती है हमने पहले दान दिया है तो इस जन्म में भगवान उसका फल देते हैं हमको अगले जन्म के लिए सोचना चाहिए और सोचकर दान करना चाहिए लेकिन दान चार प्रकार का होता है तामसी व्यक्ति को दान करोगे नरक मिलेगा पेलो हमने दान भी किया और हमको नरक भी मिलेगा गलत पात्र में किया दान और उसने उस पैसे का दुरुपयोग किया तो तुम भी शरीक होया पराध में और अगर राजसी ब्यक्ति को दान करोगे, राजसी फल मिलेगा, सात्विक ब्यक्ति को दान करोगे, तो स्वर्ग मिलेगा, यह तीनों नत्पर हैं और अगर भगवान के निमित्य दान करोगे, तो भगवत कृपा मिलेगी, भगवान की बस्तु हैं मिलेगी, यानि दिभ्यानंद मिलेगा, भगवान का लोक मिलेगा दान के ही फल से हरिश्चंद्र वगेरा महापुरुश हो गए गो लोक में चले गए केवल दान करने से बाल बच्चे भी दान कर दिए बली वगेरा बड़े-बड़े दानी हमारे इसी भारत में हुए है खाली दान के बल से कोई तपस्या नहीं की तो जो भगवान के निमित्त दान है वही सरबोच्च है उसी से हमें लक्ष की प्राप्ति होगी इसलिए जहां तक हो सकए भगवान के निमित्त ही दान करना चाहिए भले ही हम एक रुपया दान करें गलत पात्र में दान नहो अपनी प्रतिष्ठा के लिए दान नहो आजकल ऐसा भी होता है हमारा नाम खुदवा दीजिए हम पचास लाख देंगे ये बीमारी है हम लोगों को मंदरों में आप देखते होंगे पत्थरों पर नाम लिखे रहते हैं बाप के बाप के बाप के ना ये सब बैपुंठ जाएंगे अगर दान करके और आउट कर दिया तो दान का फ़ल नहीं मिलेगा एक इंद्र स्वर्ग का राजा इंद्र बड़े बड़े रिशी मुनियों को पालकी में लगाया कहार बना करके बड़े बड़े रिशी मुनियों ड़र के मारे पालकी में कहार बने और पिटाई करे हो उन्हों ने कहा इसका पतन करना चाहिए तो वो बिद्वान नहीं था दान के बल से अस्वेध यग के बल से इंद्र हो गया था तो रिशी मुनियों ने चालाकी की उन्होंने कहा महराज इंद्र आप इंद्र कैसे बने थे उन्होंने कहा मैंने ऐसा जग्ड किया मैंने ऐसा दान किया मैंने ऐसे धर मुशालाएं बनवाई मैंने ऐसे वो अपनी सारे दान की बात बोल गया बस पतन हो गया मृत्य लोग में कुट्टा बनकर आना पड़ा उस इंद्र को स्वरगर के राजा को तो दान गुप्त होना चाहिए और अहंकार नहीं होना चाहिए कि लोग जाने हमने दान किया हम लोग एक भिखारी को भी दस पैसा देते हैं तो अगल बगल देख लेते हैं ले अरे उसमें भी भगवान बैठा है जो तुम्हारे अंदर भगवान है वही उसमें है एक दिन तुम भी ऐसे ही थे अनंत जन में बीते हैं सब के और सब प्रकार की दशाओं को भोगा है हम लोगों ने आज जो हैं वो कल रहेंगे ये दराबी न सोचो ये परिवर्तन सीर जगत है देखो शरीर में ये कितना चेंज होता है वो भलेई बिल गेट्स हो लेकिन जब जुआ वस्ता है अब बढ़ापा आया अब बोलो गेट्स ताफ अब तो लटिया लेके चलता हूँ देखो शरीर ने जवाब दे दिया भोगों दुख वो पैसा नहीं काम देगा सब भोगते हैं क्या करें बिचारे तो इसलिए हमको दान करना है सही पात्र में नमबर दो दान करने में हम उसके बदले की भावना न रखें अप्रचार हो हमारा नाम हो ये भावना न रखें जहां तक हो छुपा करके दान करें वो फिर दान का महत्व अंतहकरण की शुद्धी होगी और फिर भगवत कृपा होगी और फिर मरने के बाद हमको आनंद प्राप्ति होगी इसलिए बहुत बुद्धमत्ता पूर्बक दान करना चाहिए और दान अवश्च करना चाहिए नहीं करोगे सीधे तो टेड़े करना होगा सरीर छोड़ना है अब जाओ तुम अरे तु ये हमारा सब कुछ बनाया हुआ अरे जाओ जाओ बनाया हुआ तुमारा छोड़ जाओ अजी मैंने बड़ी गाड़ी कमाई से ये हबेली खड़ी की है हाँ हाँ ठीक है लिए बालू मैं ये दुनिया भगवान की है हाँ तो किसी की जमीन में बिल्डिंग खड़ी करना तो घलत है न और तुमने किर दिया अच्छा है ये तुम लेने ही जा सकते है इसके बनाने में कोई मक्कारी तो नहीं की नहीं की है तो उसका दंडलक भोगो और बिल्डिंग छोड़ जाओ भगवान का ऐसा कानून है तो हम लोगों को बहुत सावधान रहना चाहिए खास तोर से पैसे वाले लोग उनसे बहुत गलतियां हो जाती हैं अपराद हो जाते हैं अहंकार के कारण गरीबों को कष्ट दे देते हैं किसी का अपमान कर दिया किसी को दुख दिया तो समझ करके संसार में रहना है सब में भगवान को मान करके और नम्रता पूर्बक मानवता जिसे कहते हैं उसका पालन करना चाहिए ऐसे दान से हमको मरने के बाद भगवान की कृपा प्राप्त होगी और हम फिर अगले जन्म में अगर कुछ कमी रह गई तो थोड़ी साधना करके भगवत प्राप्ती कर लेंगे आप लोगों को मैं धन्दबाद दू इसकी आवश्यक्ता नहीं है यह तो संसार में सब एक्टिंग करते हैं कि आप लोगों ने यह पनवाने में सहयोग दिया बहुत बहुत धन्दबाद जो करिए आपके डूटी थी आपने किया इसमें धन्दबाद की क्या बात है अरे आप भगवान के दास हैं भगवान का मकान हैं आप लोगों ने अपनी अपनी डूटी करके सेवा किया करना ही चाहिए इसमें अंकार की बात नहीं है हां साम मैंने किया और करना चाहिए और अधिक परमार्थ की भावना बनाना है और आगे बढ़ना है भगवान के पास तभी तो हम एक दिन भगवत प्राप्ति करेंगे शैश फेर तो हमार्णा है तो हमार्णा से पमार्णा है झाल झाल